स्टोरी टाइम E.N.D.I. उत्तरब्रदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ रोड पर एक्सिडेंट्स होने की खबर तो हम अकसर सुनते हैं कभी-कभी एक्सिडेंट्स में लोग घायल भी हो जाते हैं लेकिन बच्चों क्या आपने कभी सोचा है जो वेहिकल्स एक्सिडेंट में घायल होती हैं उन पर क्या बीटती है संडे की छुट्टी के बाद मंडे बड़ा अफरा तफरी वाला दिन होता है किसी को आफिस जाने की जल्दी होती है तो किसी को स्कूल जाने की किसी को बस पकड़नी है तो किसी को ट्रेन अब हमारे पडोस के वर्मा जी को ही देख लीजिए कैसे इधर से उधर परेशान होकर भूम रहे हैं मेरा तो दिमाग ही नहीं काम कर रहा है कहीं मेरी ट्रेन छूटना जाए लेट सी, मेबी सम्मान विल गिव में अलिफ्ट वर्मा जी की तरह गट्टू भी बड़ा परेशान लग रहा है मा, मेरी बस अभी तक नहीं आई टोड़े इस मैं क्लास टेस और आइम गेटिंग लेट फोर माइ स्कूल मैं जाकर बाहर देखता हूँ अरे बंटू, तेरी वैन आई क्या? मुझे भी अपने साथ ले चल अभी तक मेरी बस नहीं आई अरे बंटू और गटू, स्कूल के लिए हम लेट हो रहे है तब ही गटू को कुछ दिखा अरे वो देखो वहाँ एक बस खड़ी है लगता है आज के दिन सारे means of transport किसी बात से नाराज है तो आईए सुनते हैं वो एक दूसरे से क्या बातें कर रहे हैं सबसे पहले बस बोली गटू, आज हम में से कोई कहीं नहीं जाएगा कल मेरी छुटकू ओटो को किसी ने सामने से ही टककर मार दी बेचारा तूटा फूटा गैराज में पड़ा है दू यू नो, ठीक होने के लिए कितने हथोड़े के बार सेने पड़ते हैं बस की बाते सुनकर बाइक भी खुद को रोक नहीं पाई और बोली Dear bus, you have taken a good decision मेरे मालिक को तो ना मेरी चिंता है और ना अपनी ही कोई फिक्र जब देखो तब he drives me without helmet पुलीस मुझे पकड़ पकड़ कर ले जाती है बड़ी मुश्किर से छूट कर अपने मालिक के पास आ पाता हूँ Now I am fed up कौन बताए उन्हें helmet पहनना है जरूरी तभी रहेगे सुरक्षा पूरी तभी बस और बाइक की बातें सुनकर वैन ने दोनों से कहा Friends, मैं उधर अकेली उदास खड़ी थी सोचा आप लोगों के पास चलकर मैं भी अपने मन की बात कहलू You know what happened कुछ दिनों पहले मैं तेजी से जा रही थी एक छोटा सा बच्चा दौरते हुए रोड पर आ गया I think he was playing on the road हाला की मेरे मालिक ने पूरी कोशिश की उसे बचाने की और वै बच भी गया एक्सिडेंट होने से लेकिन सब ने मुझे मार मार कर मेरा प्रिटी सा फेस बिगार दिया अरे दियर बस कल आपके छुटकू आटो को बहुत चोटाई है न मैं तो उसका हाल चा लेने ही नहीं आपाई Hearing all this, the bus was very sad and said It's okay, कोई बात नहीं, dear van You yourself were upset अब इन मौर्खों को कौन समझाए जहां भी हो ट्राफिक का जन्जाल कभी न करें मुबाइल का इस्तिमाल Yesterday evening छुटकू आटो रेड सिगनल पर खड़ा था और सामने से एक महाशय जो ट्रक पर सवार थे उन्होंने रेड सिगनल देखा ही नहीं और बेचारे मेरे छुटकू को दे मारा When बोली That is because he was talking on mobile Yes, you are right मेरा क्यूट सा छुटकू बेचारे के सारे body parts damage हो गए तब ही वहाँ एक shining car आई और बोली Oh, why are you all crowded here? अपने अपने काम पर चलिए कार की बातों से नाराज होकर बाइक बोली अरे ब्यूटिफुल कार, तुम्हें हम लोगों के दर्द की कोई चिंता नहीं है कार समझ गई की बाइक नाराज है और वह बोली अरे भाई, it is not so Please, don't take it otherwise मैं भी तो तुम्हें की तरह परिशानी में पढ़ जाती हूँ अब देखवाज सुबा की ही बात है चारों तरफ अफरा तफरीसी मची थी कोई भी पैदल यात्रीaway zebra crossing पर red signal होने का wait ही नहीं कर रहा था जैसे green signal होने पर हम भागे जा रहे थे वैसे ही pedestrians भी भागे जा रहे थे और तो और चलने से पहले ना left देख रहे थे ना right You know what happened today एक जोर की टकर It was my good luck that I am safe Yes dear, you are right At last, the van sang a song regarding road safety The road is not the place to play Whether at night or during the day The road is not the place to play Whether at night or during the day Cars and buses come and go Some are fast, some are slow Cars and buses come and go Some are fast, some are slow Right and left you see then go Right and left you see then go Cross the road by walking slow Cross the road by walking slow Walking slow, walking slow Cross the road by walking slow Walking slow, walking slow Rock the road by walking slow Rock the road by walking slow Rock the road by walking slow We got to go We got to go We got to meow We got to go